भारत की तस्वीर सच ही मिशन है और हमारे साथ हैं अभीनेता निवान सेन जो की निर्माता भी हैं फिल्मों के कई सारी हिट सीरियल कहानी घर घर की प्यार का दर्द है मीठा मीठा और अभी हाल में स्टार पर जो सुपर हिट सीरियल इनका रहा है गूम है किसी के प्यार में उसमें एक एहम किरदार इन्होंने निबाया है बहुत सारी फिल्मों में आप देखते हैं बहुत सारी सीरियल्स में आप लोग इनको घर घर में जानते हैं निवान सेन हमारे साथ हैं और आप हमारे साथ पार्था भटा चारजी हैं जो की लेखक हैं खास कोलकता से बनारस आये हुए हैं काशी में एक अपनी एहम प्रोजेक्ट को लेकर आज हम इसी की चर्चा करेंगे कुल लड़की चाय भी साथ में हैं निवान सेन भी हैं और सबसे बड़ी बात है कि निवान सेन का नाता बनारस की इनी गलियों से है और अरसे से ये बनारस से जाने के बाद मुंबई में काम कर रहे हैं अपना नाम कमा रहे हैं और काशी से इनका अखाद प्रीम हैं और यही वज़े कि आज काशी में हैं निवान सेन जी भारत की तस्वीर में आपका बहुत स्वागत है धन्यवाद अश्वनी जी गंगा के किनारे आपके साथ बैठा हूँ तो पुरानी यादे ताजा हो गई आपके इस चैनल के माध्यम से मैं दर्शकों को बता रहा चाहूँगा कि अश्वनी जी मेरे गुरु भाई भी है रंग मंच से और हमारा बहुत पुराना रिलेशन भी रहा है ये मेरे सीनियर भी रहे है थेटर में मंच दूत हमारी संसा का नाम था उसके हमारे सीनियर आटिस्ट भी रही है और आज मेरा सौभाग है कि अश्वनी जी अपने ही गुरु भाई का एंटेव्यू ले रहे हैं I am blessed और बनारस से अपना नाता तो ऐसा है कि बनारस से मैं कभी छूटा ही नहीं देखे बनारस से आपका नाता बड़ा गहरा है दरसल मैं उसके पहले मैं खुद बहुत अपने आपको गरवित महसूस कर रहा हूं कि मेरे भाई निवान सेन चोटे भाई निवान सेन जो कि आज हमारे गुरू थे स्वर्गी विश्वनात बोज दादा जिन से हमने कभी इसलिए मैं बहुत सोभागे शाली समस्ता हूं अपने आपको आप सोभागे शाली हैं हमारे साथ जूड़े वह तमाम लोग बहुत सोभागे शाली हैं जो दादा ने हम लोग को सिखाया था हमारे क्षेत्र बदल गए लेकिन हम हर लोग अपने अपने क्षेत्र में अपना सौफी सदी देने का प्रयास कर रहे हैं दादा के बताये हुए उनके आचरण, उनके गुणों को हम apply करने का implement करने का प्रयास कर रहे हैं अपने गुणों के माध्यम से और आज आपका सवाल था बनारस में आके कैसा है बनारस में कभी detached हुआ ही नहीं बनारस हमेशा मेरे दिल के करीब है आज भी सपने देखता हूँ तो बनारस की सपने देखता हूँ मेरा जनम बनारस में हुआ मेरा घर बनारस में है मेरा होमटाउन है बनारस मेरी सिक्षा दिक्षा हुई मेरी पढ़ाई महात्मा गांधी काशिव इद्धा पीट्स और मतलब एक होता नँए मा का बच्चे के साथ जुडाओ तो बनारस की मिट्टी के साथ वो बंधन है मेरा बनारस की मिट्टी के साथ आपका बंधन है मैंने वो तमाम सीरियल आपके गिनाए और अभी स्टार पे जो सूपर हिट सीरियल आपका रहा उसमें आपकी किरदार की बड़ी चर्चा हुई क्या कहेंगे उस किरदार के बारे में क्या कुछ आपका अनभो रहा है देखिए सदानंद के किरदार को लोगों ने बहुत प्यार दिया मैं बहुत बहुत शुकर गुजार हूँ आपके इस चैनल के माध्यम से के हमारे तमाम उन वडियूंस का उन दर्शकों का जिनोंने इस शो को प्यार किया और आज भी वो वन अब तनमबर वन शो में से एक है गोमे किसी के पयार में और सदानंद का किरदार आज भी लोग याद करते हैं आज भी लोग मिलते हैं तो मुझे पूछते हैं बट क्या होता है कई बार जीवन में डेली सोप का रूटीन थोड़ा अलग होता है टाइम एड़िस्ट करना बड़ा मुश्किल हो रहा है जिस समय मैं ये शो कर रहा था उसमय मैं अलरीडी एक कमिट्मेंट मेरा था एक वेफ सीरीज के लिए जो इस समय वूट औरीजनल पर आप देख सकते हैं वूट औरीजनल और अल्लू औरीजनल पर जुमकिया जिसकी मरी शूटिंग थी वो क्लैश हो रहा था देट्स और मुझे अपनी वाइफ से मिलने बैंकॉक भी जाना था जिसन से मैं ढ़ाई साल से मिल नहीं पाया था तो मेरी पर्सनल लाइफ मेरे पर्सनल कमिट्मेंट उसके बीच में आ रहे था तो मैंने प्रड़क्शन आउसे बात किया डेट क्लैश हो रहे थे तो मिच्वल इंडर्स्टैंडिंग पर मुझे शो छोड़ना पड़ा तो मैं फिर से आप सभी ओडियंस का सावी धर्शकों का शुक्रियादा करना चाहूंगा आपके चैनल के माद्यम से कि उन्होंने इतना सारा प्यार दिया उस किरदार सदानत के किरदार को आपने कहा कि आप अपनी पत्नी से मिलने के लिए ढ़ाइस साल का आपको इंतिजार करना पड़ा बेंकॉक जाना पड़ा जाहिर सी बात है कोरोना काल था और वो आपकी जो भावनाय थी वो भी हम देखा करते थे तो बड़ा हमें भी लगता था कि आप लोगों को मिलना चाहिए और इश्वर ने देखे कोरोना का अंति किया और आप बैंकॉक पहुँच के तो कैसा लगता है आपको एक अभीनेता के तौर पे बनारस की गलियों से निकल कर मुंबई में बहुत सारी जो आपने अचीवमेंट हासिल किया उसके पतनी से मिलने के लिए आपको जाना पड़ा तो कही न कहीं आपको लगता नहीं है कि आपकी जो समवेदनाय है उतना कितना मजबूत होना चाहिए कभीनेता के लिए देखिए मैंने तो एकी चीज़ समझा है अपने संघर्ष के दिनों से आज भी संघर्ष चल रहा है कि वक्त किसी का इंतजार नहीं करता है एक इंगलिश में कहा हुत है time and tight wait for none तो हर इंसान को जिन्देगी में अपने वक्त को value देना बहुत जरूर है मेरे पापा ने भी एकी बात समझा है बच्पन से हमें कि अगर वक्त की इज़त करोगे तो वक्त आपकी इज़त करेगा वो आज भी punctual है आज भी वक्त की इज़त करते हैं मैंने एकी चीज़ सीखा इस करोना काल में कि उज़ जो धाई साल मेरी जिन्दगी के निकल गए करेशों को महसूस करने का कि क्या छूटा क्या खोया और जीवन में रिष्टों की आहमियत क्या है वो समझने का मौका इस करोना काल ने दिया इसलिए मैंने अपने profession को side में रख दिया कुछ देर के लिए मैंने का ये बहुत सारे काम में कर लूँगा जीवन आगे है काम करने के लिए लेकिन ये वक्त अगर गुजर गया तो फिर मैं उसको rewind क्योंकि जीवन के cassette में rewind का button नहीं होता बहुत बड़ी बात आपने कहा कि परिवार को भी वक्त देना चाहिए अपने को भी वक्त देना चाहिए ये ठीक है कि आप अपने जिस भी profession में उसमें achieve करना चाहते हैं उसमें लगे रहते हैं कोरोना काल ने वाकई में बहुत कुछ सिखा दिया हमारे साथ पार्था भट्टाचार जी हैं जो की लेखक हैं आप कोलकता से आये हैं और मैं आपको बता दूँ कि आप लोग काशी पे आये हैं इसलिए क्योंकि एक खास प्रोजेक्ट पे काम कर रहे हैं उस प्रजेक्ट के बारे में आप ही सी जानेंगे, आप लेखक हैं, आप बनारस में हैं, कैसा पहले महसूस कर रहे हैं? सबसे पहले तो ये बात है कि यहां का महौल, मनारस जो है, मेरी जिन्दगी के एक सपना था, अभी कासी बावा, विश्वनाद बावा कासी बात से मैं यहां आ चुका हूँ, अल लेडी, क्या होता है, एक सपना जो होता है, अगर तही दिल से वो चाहा जाए, तो मिल जाते है तो बहुत सालों से मेरी एक वाइस थी कि मैं बाबा के पास आओंगा, अब देखिए, उन्होंने इस तरह से मुझे यहां लेके आए, एक प्रोजेक्ट के जरीए मुझे यहां लेके आए, इसमें निवान जी का मैं बहुत सुक्रियादा करना चाहता हूँ, अपना सुनिल काम कर रहा हूं, कहां-कहां घुम रहा हूं, यह सब रह जाएगा, वहली रह जाएगा किक्या हम सब हमने लेकाख कूँंगा। लेकिन कुछ कुछ चीजे है जो मन की कलम से जो लिखा जाता है तो उसे सब से ये बोनला बहुत मुश्किल है लेकिन बहुत आनंद हो रहा है एक एक चीज एक एक जगा पे गलियां बनारस के गलियां लोग इतने सारे बाबा का मंदीर है माता मंदीर है अन्नपुन्ना जी का का मन्दीर है कालो भई रभ जी का मन्दीर इस सब चीज मैं देख देखते मतंब जिसको बोते हैं मेजमराइज हो जाना है और सब बाया नहीं कर सकता लेकिन बहुत अच्छा लग रहा है और ये अभी तक खथम ने वहाँ अभी वह इज़ा कर रहा हूं यह और करूंगा भी बनारस पे आपको मालूम है कि आप जानते होंगे कि बहुत बड़े-बड़े लेखक हुए यहां से, बहुत बड़े-बड़े रचनाकार हुए काशी, साहित की नगरी है, संगीत की नगरी है, अध्यात्मी की नगरी है, तो मुझे लगता है कि आपका यह जो दौरा है, मारा जो प्रोजेक्ट है, यह है इंदो-थाई प्रोजेक्ट, मतलब अध्याइड और इंडिया का जो कल्चर है, तो बहुत मिलता चुलता है, तो मुझे तो लग रहा है कि मैं बनारस के बारे में अपने देश के बारे में इतना कुछ लिखूंगा, साहित एक प्रोजेक् आगे आप देखते हैं क्या होगा, निवान सिन, आप बनारस के हैं, इंडिया के हैं, थाईलेंड में आपकी धरम पतनी रहती हैं, क्या रिष्टा जो आपने बनाया, वो सम्मंद अब फिल्म में कनवर्ट हो रहा है, और आप दोनों देशों के सहयोग से फिल्म बनाने जा श्री सुनील कोठारी जी का, जिन्होंने अपनी विचार को हमारे सामने रखा, थाईलेंड में सुनील कोठारी जी एक प्रतिष्टित व्यवसाईर की रूप में जाने जाते हैं, बहुत बड़े अच्छे फिलोसफर हैं, एक बहुत अच्छे वक्ता हैं, एक बहुत अच् बुलाया गया था जहां पर पहली बार मैं सुनील जी से मिला उसके बाद फिर उन्होंने हमें डिनर पर इंवाइट करा और हमारी बात चीत हुई हमको लगा उनके विचार की एक इंसान एक व्यक्ति विदीश में भी रह करके हिंदुस्तान के बारे में इतनी व्यापक पैमा पर इतनी बड़ी विचार धारा रखता है हमरे संस्कृति के बारे में हमारे कल्चर के बारे में हमारे विचारों को लेके और ऐसी चीजों पे आज मेरा गला बैठा हुआ है मैं समझ सकता हूँ आप बनारस में जो कि इस समय तेहवारों का मोसम है तो बहुत सारे परेटक आ रहे हैं और तमाम तरह की चीज़ें हो रहे हैं तो आपके गले में दिक्कत आई है लेकिन उसके बाद भी आपने समय दिया है मैं एक अलाकार की रूप में बोलता हूँ तो मुझे लगता है कि मैं वो स्ट्रेंज से बोल नहीं पा रहा हूँ लेकिन आप तो समझ आप तो मेरे गुरू भाई रहे हैं आप समझ सकते हैं आपसे यह जानना चाहेंगे यह जो प्रोजेक्ट है इसमें क्या कुछ आप बतान के सामने विश्व पडल पर सिनेमा के माध्यम से रखेंगे तो बहुत सारी चीजे जानने को मिलेगा देगे सिनेमा का माध्यम यह नहीं होता कि हम कुछ भी परोसें सिनेमा का मेरा यह मानना है सिनेमा वो चीजे जो आपके वेक्तितों का आईना है समाज का आईना है हम वो च इतना स्ट्रॉंग तरीके से अपने दावेदारी प्रस्तुत कर रही है वहाँ पे आप देख सकते हैं कि सामान्य सब्जेक्ट पे इतने बड़े-बड़े शोज बन रहे है पंचायद, कुलक, I mean मिर्जापुर जो जमीन से जुड़ी वी कहानी आए तो हमें भी लगा कि हम भी अपनी बात को रख सकते हैं सिनेमा के माद्यम से प्रयास यही है कि हिंदुस्तान और थाइलैंड के जो कल्चर है जो बेसिक टैबूज हैं जिसको हमने शायद छोड़ दिया कहीं पीछे उसको फिक्षिनाइट करके कंटेंप्ररी वे में हम आउडियन्स को दिखा सकें बहुत बहुत शुपकामना है आपको कि आपने एक मिशन लेकर आप चल रहे हैं क्योंकि आपको थाइलैंड और हिंदुस्तान की जो संस्कृती है बहुत सारी संस्कृती थाइलैंड की ऐसी है वहाँ भी आयोध्या है जी बिल्कुर आपकारी के लिए बताओं वहाँ भी रामायण होता है थाइलैंड में मैं जाके सर्प्राइज हो गया कि थाइलैंड में भी हिंदु देवी देवताओं की इतनी जादा पूजा होती इतनी सारे मंदिर है कि भगवान शंकर गणेश जी का माता रानी का सब का मंदिर है इतनी पूजा पाट होती है इतने धार्मिक लोग हैं वो लोग इतनी संसकारी लोग है I will, it's very difficult to explain in words तो उस संस्कार को हिंदुसतानी संस्कार और थाई संस्कार को जोड करके हम दिखा सकते हैं कि क्या चीज़ा सिन्मिलारिटी है जो हमारे दोनों को जोड़ती है उन दोनों सब भेताओं को हम दिखा सकते आपने इस इस प्रयास करना है हम आकरी सवाल आना चाते हैं बनारस को लेकर बनारस जो की बहुत कुछ दिख रहा है शेहर में बहुत कुछ बदला हो रहा है है अल gestures काशी तो कहते हैं कि प्राचीन काल से है जैसी है वैसी है लेकिन यहां के जो कलाकार निकल रहे हैं आपने एक लंबा समय निकाला है मुंबई में किस तरीके से आपको लगता है ये शहर आपको सायोग कर रहा है किस तरीके की जो आपको नए लड़के हैं वो जाना चाहते हैं उनको क्या करना चाहिए मैं दो-तीन सवाल आपको जॉइन करके पूछ रहा हूँ देखिए बहुत संचिप में अगर आप पूछना चाहेंगे तो मैं यही बताना चाहूँगा आज क्या है 5G का दौर है बहुत बड़े-बड़े सोशल मीडिया प्लाटफॉर्म आ गया हर किसी को यह लगता है कि मैं अगर एक रील बना लेता हूँ या एक टिक टॉक बना लेता हूँ या ऐसा कुछ बना लेता हूँ तो मुझे बंबई जाना चाहे लेकिन मैं बहुत ही धरातल से जुड़ी हुए सवालों के जवाब दे रहा हूँ क्योंकि आपकी स्कूलिंग अच्छी होनी चाहिए आपका एक कलाकार का पढ़ा लिखा होना बहुत जरूरी है पढ़ा लिखा का सेंस यह नहीं है कि आप डॉक्टरेट करके जाए पढ़ा लिखा का संबंद मेरा विद्या से है अब जिस विद्या में पारंगत हैं उसी विद्या में प्रयास करी आप अगर एक्टर हैं कलाक सट् Penny लिकर जाइए नियुक्स यह लिए हमारा खाल सट्मारा लोग आ अ जिसी लिए और देखें रम उस बनार खन को जीने के लिए सीड़ियों पर बैटे हैं और बाल में संगीत का कारिकरम चल रहा है कत्थक की कहां मिलेगा ये बनारस का फील गंगा महुट साओ संगर मुचन महुट साओ ये घाट ये पानी ये कहां मुझे लगता है निवान की ये हम आत्मसाथ करके ही सच्चे कलाकार बन सकते हैं किसी भी विदा में आप सफल हो सकते हैं जब हम उस मिट्टी को उसी अंदाज में जीते हैं उसी तरीके से जीते हैं जैसा कि वो माहूल है तो मैं ये बता रहा था संग्षेप में कि अगर आप सच में मुंबई जाना चाहते हैं फिल्मों में या सीरीज में काम करना चाहते हैं मुझे ये लगता है कि आपको एक बेसिक सिक्षा को ग्रहन करना बहुत जरूरी है आपको जानना चाहिए कि आप क्या करना चाहते हैं तो उसके लिए प्रॉपर तरीके से आप ट्रेंड होके जाएए और थोड़ी सी आर्थिक इस्तिती मजबूत करके जाए क्योंकि बड़े-बड़े कलाकार जब बड़े स्टार बन जाते हैं वो आपको बेसिक चीज नहीं बताते हैं रोटी, कपड़ा और मकान वाला जब आप मैदान में खड़े होने के लिए बैड बॉल, क्रीज, स्टैम्प चाहिए ना जी, जी, जरूर चाहिए के लिए आएंगे, आवधी बिया चाहिए निवान जी आखरी सवाल हम आपसे कर लेते हैं क्योंकि चाहिए भी एक और आने वाली है और आरती का वक्त भी हो रहा है सवाल ये है कि इस समय बॉलिवूड में बहुत सारे अभीनेता हैं जो काम कर रहे हैं लेकिन कुछ अभीनेता देखें ये माता जी ये बनारा से माता जी चली गई हैं यहां सामने से लोग अभीनेता चले जा रहे हैं आप क्या कहना चाहेंगे आप क्या कहेंगे विगत दो सालों में गुजर गए हमारे यंग लोग stress level इतना ज़ादा है industry में इतना ज़ादा stress level है खान पान सही नहीं है physical activity इतनी नहीं है बहुत सारी चीज़े मायने रखती है एक इनसान के लिए pressure, daily routine का भी चक्कर है तो मुझे ये लगता है कि प्रतिसपरधा stress ये बहुत बड़ा reason है कि कम age में लोग चले जा रहे है मैंने अभी कुछ दिन पहले सुना एक कलाकार है टेलिविजन के लिए actress ने suicide कर ली stress level deal नहीं कर पार है उनको सही मागदशन नहीं मिल पार है they are stars but सही guideline नहीं उनके पास motivation की कमी है मुझे ऐसा लगता है वो देखिए बात तो simple सी ये है जब आपकी मानसिक स्थिति आपके दिल से counter-directed रही आपके हिर्दय से उसका तालमेल नहीं रहेगा आप हार जाते है उन दिमाग मस्तिश्क और हिर्दय के बीच का तालमेल बहुत ज़रूरी है उबी शशक तो तरीके से आपसे दादा पूछना चाहेंगे ये जो जैसा निवान भाई ने कहा कि लोग बहुत जल्दी हार मान जाते है अपने आपको मजबूत करने के लिए क्या करना चाहिए इन अभी नेताओं को लेखा को या किसी भी प्रोफेशन के लोगों को कोई भी प्रोफेशन में सवाल तो बहुत अच्छा किया और बहुत रियालिटी सवाल किया आपने ये मेरे हिसाब से जादाता लोगों की जिंदेगी में होती है अगर कोई एक मंजिल अगर कोई ठीक किया वो अभी वो मंजिल में नहीं पहुच पाए तो जादाता लोग घिबाप कर देते हैं हाल छोड़ देते हैं जैसे कि यह देख रहा हूं माई इधर सामने गंगा नदी है यहां जो बोड बगर चल रही है तो उसमें अगर तूफान आ जाए बाई साब तोड़ा साब अगर तूफान आ जाए तो वो जो माजी है वो नाव छोड़ के नहीं जाएंगे यह हमारे लिए एक बहुत बड़ा एक्जम्पल है तो गिबाप करना कोई वीनर का काम नहीं है वीनर वो होता है वीजयता वो होता है जो गिरने का बाद फिर से उठता है फिर से गिला तो फिर से उठेंगे यह अगर माइंडसेट मन में वो चीज़ वो चीज़ एक बाद ठाल ले कि मैं पहुँचाऊंगा मुझे पहुँचना ही है वो जगा पे बात चोड़ना चाहूँगा पार्था जी किस बात पर मुझे डेड़ दशक हो गया इसी बनारश शहर से उठके गया हूँ एक मध्यमवर्गे परिवार से एक ही चीज़ सीखा मैंने Never give up आप हिम्मत मत हारी है जैसे रात के बाद दिन आता है फिर शाम आती है फिर रात टाइम एक जैसा नहीं रहता है अगर आपके अंदर सच में टैलेंट है आपको मौका मिलेगा बट वो patience मत छोड़िए धहर मत छोड़िए belief बहुत बड़ी चीज़ है विश्वास बहुत बड़ी चीज़ है और ये अश्वनी शर्मा जी भी इत्तफाक रखते होंगे क्योंकि ये हमारे गुरु भाई खुद भी बंबई शहर में डेड़ दशक काम करके एक संघर्श शील पत्रकारिता करके इस मुकाम तक पहुँचे जहां लोग आज उनको जानते हैं आप भी इस बात को बता सकते हैं कि कैसे युवा गिवप ना करें तो ये हमारी भावना अउनी चाहिए जो निवान जी से बात हुई पार्तादा से बात हुई और मुझे लगता है कि इससे बेतर आप लोगों के इंटर्विव का काशी के घाड पर समापन नहीं हो सकता और आप लोगों को बहुत बहुत शुब कामना है आपने भारत की तस्वीर के साथ बात की आपके जैन नए प्रोजेक्ट है उसको सफलता हासी लो और आप शिकर पर पहुंचते रहें बहुत बहुत शुब कामना है अपने भारत की तस्वीर सच ही मिशन है